नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज हम देखेंगे आपका जो Bpsc का एग्जाम हुआ है 67 bpsc PT का, जो कि आपका यहाँ पे देखा जाए तो आठ मई, 8 मई 2022 को जो आपका ये एग्जाम हुआ है, यानी परसों ये आपका एग्जाम जो हुआ था, पेपर लीक हो जाने की वजह से क्या है कि ये पेपर रद्द कर दिया गया है। अभी आप सभी लोग का दोबारा री एग्जाम होगा, तो दोबारा जो आपका री एग्जाम होगा तो आपको भी अच्छा तैयारी करना पड़ेगा, और क्योंकि इससे आपका लेवल हाई ही आएगा, क्योंकि ये सब प्रश्न आप देख पा रहे होंगे, बहुत लोगों का पेपर अच्छा भी गया होगा, बहुत लोगों का पेपर सही नहीं गया होगा। तो आपको इसे सीखना है। ये पेपर आपको एक से लेकर के मैं 150 प्रश्न आपको करवाने वाला हूँ। पेपर को एक से दो बार देखिए ताकि आप सभी लोग को पता चल पाए किस तरीके से आपका history, polity, geography, science, current affair, math, मतलब कहाँ से प्रश्न किस तरीके से आ रहा है, ताकि हम सभी लोग जो आपका डेढ़ महीना, दो महीना, तीन महीना जितना भी आपको टाइम मिल जाए उसके हिसाब से आप सभी लोग इससे अच्छा और बेहतर से बेहतर तैयारी कर पाएँ। ठीक है, तो आज हम सभी लोग इस पेपर को देखने वाले हैं। वीडियो को आप शुरू से अंत देखिएगा। अगर आपका कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, पूरा सुझाव पे आप सभी लोग का वीडियो बनाया जाएगा। पहला प्रश्न देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनिमय बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी अधीनस्थ विधान, विधान पर समिति हो जाएगा। बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, बोल रहा है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 300 किससे संबंधित है? भारतीय अनु-, संविधान का जो अनुच्छेद 300 है यह आपका देखा जाए तो मुकदमे तथा कार्यवाही से संबंधित है। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? भारत में न्यायिक प्रणाली जो है आपका किस पर आधारित है? तो ऑप्शन के हिसाब से अगर हम देखें तो आपका ऑप्शन ई यहाँ पे हो जाएगा, याद रखेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, बोल रहा है कि किस राज्य में पहला लोकायुक्त स्थापित हुआ था? किस राज्य में पहला लोकायुक्त स्थापित हुआ था? तो ये आपका महाराष्ट्र में हुआ था। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट प्रश्न है, बोल रहा है कि ए एस आनंद 1990 के दशक के अंत में किस पद कार्य यानी किस पद पर कार्यरत थे? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत के मुख्य न्यायाधीश हो जाएगा। बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे कि निम्नलिखित में से क्या संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? यानी पूछ रहा है कि ग्यारहवीं अनुसूची में आपका क्या शामिल नहीं है? तो ग्रामीण खेल, ग्रामीण खेल जो है आपको ग्यारहवीं अनुसूची में नहीं देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद 113 के अनुसार वार्षिक बजट में कितनी अनुदान की मांगें संसद में पेश की जाती है? देखिए, अगर आपको Bpsc का तैयारी तो आप कर ही चुके हैं, बस आपको और बेहतर से बेहतर करना है। वीडियो को लाइक करना है और चैनल को subscribe कर लेना है ताकि आप सभी लोग को और बेहतर से बेहतर तैयारी करवा दिया जाए। ठीक है, आगे आपका है तो आप सभी लोग चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा। तो इसका आंसर जो है आपका ऑप्शन ई हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, बोल रहा है कि किस वर्ष में राष्ट्रीय विस्तार सेवा को प्रारंभ किया गया था? यहाँ पे बोल रहा है कि प्रारंभ किया गया था, तो देखिए आपका ऑप्शन के हिसाब से हम देखें तो तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरपन में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, बोल रहा है कि राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? कौन से श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उद्योगपति। आगे देखेंगे, बोल रहा है कि भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? तो आपका हो जाएगा नीति यानी कार्यान्वयन, कार्यान्वयन हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या बोल रहा है। देखिए इसमें आपका देखा जाए तो थोड़ा सा बड़ा है, पढ़ लेते हैं कि भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो वित्त आयोग के संदर्भ में बोल रहा है तो इसका आंसर देखिए आपका दो और तीन हो जाएगा, पढ़ लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत वित्त आयोग स्थापित किया गया था। वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशें प्रकृति में केवल सलाहकार हैं। तो ऑप्शन आपको पता है, मैंने आपका आंसर बताया था ऑप्शन सी, एक सेकेंड, दो और तीन मैंने बताया होगा जो कि सही मैंने बताया है, इसका सही आंसर आपका दो और तीन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बेयर, बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका सही आंसर बताइए बारह का क्या होगा। तो देखिए बारह का जो उत्तर है आपका एक और तीन हो जाएगा, यानी एक और तीन। पढ़ लेते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण ग्रामीण और शहरी स्तरों पर बेयर यानी बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स के साथ आया है। बी एन आई छब्बीस संकेतकों पर आधारित है। अगला प्रश्न आपका देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका तेरह नंबर, ये आपका बोल रहा है कि बिहार में कृषि और ग्रामीण विकास के लिए किस प्रकार के बैंक स्थापित करने का प्रस्ताव है। किस प्रकार के बैंक जो है स्थापित करने का प्रस्ताव यहाँ पे किया गया है, तो आपका कृषि यंत्र बैंक हो जाएगा, बी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार उन्नीस में बिहार के मानव विकास सूचकांक का मान क्या था। देखिए उन्नीस का पूछ रहा है, अभी आपका बाईस चल रहा है, तो कहीं ना कहीं आप सभी लोग को थोड़ा सा करंट भी आपको अच्छे से ध्यान देना है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी जीरो दशमलव पाँच सात चार हो जाएगा, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस के दौरान बिहार में राजकोषीय घाटा किस प्रकार अनुमानित है। किस प्रकार अनुमानित है, तो आपका हो जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़, याद रखेंगे, ए इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि डिजिटल बिहार कार्यक्रम के तहत कौन से छात्र दो हज़ार इक्कीस बाईस से कंप्यूटर शिक्षा और प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर की अगर हम बात करेंगे तो इसका ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे ई हो जाएगा, ई यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशें के अनुसार दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस तक केंद्रीय करों के विभाज्य यानी विभाज्य पुल में बिहार को कितना हिस्सा प्राप्त होगा। तो कितना हिस्सा प्राप्त होगा ये आपका पूछ रहा है, तो आपका चार दशमलव एक दो प्रतिशत हो जाएगा, ए इसका उत्तर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर अठारह, बोल रहा है कि इनमें से कौन पंद्रहवें वित्त आयोग का सदस्य नहीं है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग का सदस्य इसमें नहीं है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी सुदीप्तो मुंडले हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उन्नीस नंबर, बोल रहा है कि हाल हाल के केंद्रीय बजट में एफएम ने बीमा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा को वर्तमान से बढ़ा करके कितना कर दिया है? तो इसको बढ़ा करके अगर हम बात करेंगे तो आपका चौहत्तर परसेंट कर दिया है, सी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है केंद्रीय बजट 2021 के अनुसार राजकोषीय घाटा 2021-22 में सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत आकलन किया गया है? तो कितना प्रति परसेंट आकलन किया गया है? तो आपका छः दशमलव आठ परसेंट यहाँ पे आकलन किया गया है, डी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं कि आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचकांक किसके द्वारा प्रदान किया जा सकता है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि, यानी बी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के द्वितीय चरण को किस समय अवधि के दौरान लागू किया जाना है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, 2020 से 21, उसके बाद 24 से 25, यानी ऑप्शन आपका जो 22 है इसका सी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद का हिस्सा नहीं है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद का हिस्सा नहीं है, तो ऑप्शन के हिसाब से आपका यहाँ पे ऑप्शन ई हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका यहाँ पे देखेंगे। अगला प्रश्न आपका है 24, इसमें देखिए आपका मिलान करके बताना है, तो हम इसको चलिए फटाफट मिलान करके बता लेते हैं किस तरीके से क्या इसका मैच करेगा। देखिए सरकारी आयोग की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा केंद्र राज्य संबंध हो जाएगा। सी सी रंगराजन समिति की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका गरीबी की माप की कार्यप्रणाली की समीक्षा करने के लिए है। और पारेख समिति की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग हो जाएगा। और आपका नरसिंहन समिति सभी को पता है ये आपका बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है। तो ऑप्शन की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित राज्यों पर विचार करके बताइए। बोल रहा है कि भारत में चावल उत्पादन राज्यों के रूप में उपयुक्त में से सही क्रम कौन सा है? तो ऑप्शन आपका यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिया गया है। तो देखिए 25 की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर जो है आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए कमेंट करके। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 25 का ऑप्शन ई हो जाएगा, ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। चलिए आगे देख लेते हैं अगला प्रश्न आपका क्या बोल रहा है। देखिए इसी प्रकार से आपका प्रश्न आता है Bpsc में, कौन सी घटना सबसे पहले हुआ है? जो लोग पहली बार एग्जाम देने वाले हैं उसको देख करके अपना जो करंटली आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपका प्रश्न आता है। तो देखिए 26 का जो उत्तर हो जाएगा आपका क्रिप्स मिशन का आगमन हो जाएगा, ए, इसका आंसर जो है आपका बी सही हो जाएगा। अगला है कि उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष सभी को पता है जो कि जवाहरलाल नेहरू थे, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। अगला है कि 1917 में यानी 1917 के चंपारण सत्याग्रह से कौन संबंधित नहीं थे या फिर नहीं है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी राम मनोहर लोहिया।
अगला है कि अठारह के विद्रोह के एक नेता कुंवर सिंह किस स्थान से संबंधित है? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा सभी को पता है। देखिए अगर हम बात करेंगे जो आपका हिस्ट्री का प्रश्न है, अच्छा नॉर्मल यानी ज़्यादा हार्ड नहीं था, ये सब प्रश्न आपको भी पता होगा, जगदीशपुर इसका उत्तर हो जाएगा। आगे भी आपका अच्छा प्रश्न आपका हिस्ट्री से आया है, इस प्रकार से आप हिस्ट्री अच्छा से समझ सकते हैं, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनमें से कौन हजारीबाग जेल से फरार हुआ था? तो ये भी आपको पता ही होगा कि हजारीबाग से कौन फरार हुआ था, तो आपका जयप्रकाश नारायण हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1922 में आयोजित किया गया जो आपका गया अधिवेशन था, उसका अध्यक्ष कौन था? गया अधिवेशन का पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए चितरंजन दास। अगला प्रश्न है कि 1946 में बनी अंतरिम सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? एकदम सिंपल स्टार्टिंग में ही आप सभी लोग देखे होंगे, इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन डी खाद्य एवं कृषि। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख रहे हैं, देखेंगे गदर पार्टी का स्थापना कहाँ पर हुआ था? तो इसका स्थापना कौन किया था? तो लाला हरदयाल ने किया था, जो कि इसका आंसर की अगर हम बात करेंगे तो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा, यहीं पर इसका स्थापना किया गया था। अगला प्रश्न है कि 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? ये भी आपका अच्छा प्रश्न है और ये आपका हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले हो जाएगा, यानी ऑप्शन के हिसाब की अगर हम बात करेंगे तो आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? एक पुस्तक का भी आपका लेखक यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि लाला लाजपत राय हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि तीनों गोल मेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था? सभी को पता है, जब आप गोल मेज वगैरह पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा कि 1930 में, 31 में और 32 में, यानी तीन गोल मेज सम्मेलन हुआ था और तीनों में जो भाग लिए तो आपका बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर आपका उत्तर हो जाएगा। अब बताइएगा कि जो महात्मा गांधी थे ये कितने गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और कौन सा वो गोलमेज सम्मेलन था, ये आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए 1876 में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था? तो आपको मॉडर्न हिस्ट्री एकदम अच्छे से पढ़ के जाना है ताकि आप सभी लोग को वहाँ से प्रश्न ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी हो जाएगा, ए इसका उत्तर हो जाएगा। अगला है सुभाष चंद्र बोस के नाम के पहले सम्मान सम्मान सूचक नेताजी किस देश में जोड़ा गया था? तो ये आपका जोड़ा गया था जर्मनी में। कहाँ पे? जर्मनी में। अगला प्रश्न है कि चटगांव शस्त्र, शस्त्रागार धाबे में कौन संबंधित है? तो कौन संबंधित, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सूर्य सेन। क्या हो जाएगा? सूर्य सेन इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख है? तो सभी को पता है कि ये आपका हो जाएगा सन्यासी विद्रोह का, यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब ये जो भाई सी लगाए हैं संथाल, कहीं ना कहीं इनसे मिस्टेक हो गया होगा क्योंकि ये भी पढ़े होंगे, पता है जब एग्जाम जो कोई देता है उसी को पता होता है, कन्फ्यूजन वहाँ पे होता है, ठीक है। आता हुआ प्रश्न क्या है, गलत हो जाता है, इसीलिए आपको प्रैक्टिस करके जाना है, अच्छा से रिवीजन करके जाना है। तो देखिए इस प्रकार से आपका ये 41 का मैथ आया था, तो आप सब लोग इसको लगाइएगा और इसका आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा।
42 का भी आप यहाँ देख सकते हैं, इसका भी मैं आपको आंसर बता दे रहा हूँ। 42 का आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। और 43 देख लेते हैं, 43 का पहले आप क्वेश्चन देख लीजिए। 43 का यहाँ पे इसका उत्तर जो है आपका बी हो जाएगा। 44 देख लेते हैं, इसका ऑप्शन जो है आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है क्वेश्चन नंबर 45, इसका आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी। 46 का देख लेते हैं, इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। 47 का हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। और क्या है 48 नंबर, 48 का क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। और 49, 49 का देखा जाए तो इसका हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, एक सेकेंड थोड़ा सा मैंने आगे पीछे बता दिया, इसको सही करते हैं। देखिए 48 का मैंने बताया होगा आप सभी लोग को, यहाँ पे सी मैंने बताया होगा, ठीक है। और 49 की अगर हम बात करेंगे तो 49 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 50 की अगर हम बात करेंगे तो 50 की अगर हम देखा जाए तो ये आपका ऑप्शन के हिसाब से आपका सात सही एक बटा तीन सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आपका स्टार्ट होता है gk. पढ़ लेते हैं इसको। बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है। गलत विकल्प की अगर हम बात करेंगे तो आपका पहला ही ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करके बताइए। तो गलत कथन की अगर हम बात करेंगे तो ऑप्शन सी जो है आपका गलत हो जाएगा, बाकी ए बी डी सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, ग्रेफाइट और हीरे के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सत्य है। तो इसका कथन यहाँ पे बोला है कौन सा सत्य है, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, वे एक समान रासायनिक प्रतिक्रिया से गुजर सकते हैं, तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक है। तो इसका आंसर बताइएगा। इसका आंसर आप सब लोग याद रखेंगे ब्यूटेन। क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। नेक्स्ट प्रश्न है कि पानी मिट्टी से जड़ों में जिस भौतिक प्रक्रिया द्वारा गुजरता है उसे हम क्या कहते हैं या फिर क्या कहा जाता है। तो यह आपका परासरण कहा जाता है, डी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बायो बायोडी बायोडिग्रे बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट को आमतौर पर जिसकी मदद से उपयोगी पदार्थ में बदला जाता है वो आपका कौन सा है। तो अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बैक्टीरिया। अगला प्रश्न है कि रात के समय यह सलाह दी जाती है कि पेड़ के नीचे न सोएं, ऐसा क्यों? क्योंकि पेड़ की अगर हम बात करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त करता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को ये छोड़ता है, तो इसीलिए इसके नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि ये देखा जाए तो आपका हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। अगला प्रश्न है, कीट भक्षी पौधे मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, बताइएगा।
सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है कि पौधे का तना पौधे के सभी हिस्सों में भोजन वितरित करने में तथा डैश में भी मदद करता है, यानी किस चीज़ में मदद करता है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ई। याद रखिएगा क्वेश्चन के हिसाब से आपका ई हो जाएगा। अगला है कि आधान, आधान यानी ट्रांसफ्यूजन में रक्त न केवल रक्त के प्रकार में बल्कि में, बल्कि डैश में भी संगत होना चाहिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आर एच कारक, आर एच कारक इसका उत्तर हो जाएगा। अगला है कि पीयूष जो कि आपका पिट्यूटरी ग्रंथि है स्थित है कहाँ पर? ये कहाँ पर स्थित है? तो सभी को पता है ये आपका मस्तिष्क में देखने को मिलता है, यानी इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या है, बोल रहा है कि गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए निम्नलिखित किरणों या फिर तरंगों में से किसका उपयोग किया जाता है? तो ये किसका उपयोग किया जाता है? तो एक सेकेंड, बासठ का इसका आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका बासठ का सही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी पराध्वनि तरंगे हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। बोल रहा है कि सार्वभौमिक स्वीकार्य रक्त समूह कौन सा है, यानी जो आपका स्वीकार कर लेता है, ग्रहण कर लेता है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निमोनिया एक संक्रामक है, बताइएगा। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा फेफड़े का होता है, यानी फेफड़ा में देखने को मिलता है ये सब आपका बीमारी। अगला प्रश्न क्या है कि दर्पण के सामने खड़े एक व्यक्ति को अपना प्रतिबिंब अपने से बड़ा लगता है, इसका तात्पर्य है कि दर्पण का प्रकार कौन सा है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अवतल। अगला प्रश्न है कि एक पंखा गर्मी के मौसम में आराम की अनुभूति पैदा करता है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि हमारा जो पसीना है तेजी से वाष्पित हो जाता है, इसीलिए, यानी डी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि रात के समय में खुले आकाश में तारों के टिमटिमाने को किससे समझाया जा सकता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजन बम किसके सिद्धांत पर आधारित है? देखिए हाइड्रोजन बम की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका बोल रहा है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है, ऐसा क्यों? प्रेशर कुकर में जल्दी ही खाना पकता है, इसका होता है कि उच्च दाब के कारण पानी उच्च तापमान पर उबलने लगता है, यानी 69 की अगर हम बात करेंगे तो बी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला कि यदि रेफ्रिजरेटर के दरवाजे कुछ घंटे के लिए खुले छोड़ दे तो कमरे का तापमान पर क्या असर पड़ेगा? तो इसके देखा जाए तो आपका जो कमरे का तापमान होता है बढ़ जाता है, यानी ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा।
बर्फ का एक टुकड़ा पानी से लबालब भरे बीकर में तैर रहा है, जब पूरी बर्फ पिघल जाए तो फिर क्या होगा? अगर पूरा बर्फ पिघल जाता है तो जल का जो स्तर है नहीं बदलेगा, यानी ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गैल्वेनो मीटर विद्युत प्रतिरोध, यही आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि यदि एक पंख, एक रबर की गेंद और एक लकड़ी के लकड़ी की गेंद निर्वात में एक समान ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक एक साथ गिर रहे हैं तो फिर क्या असर होगा उस पर? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी तीनों एक साथ जमीन पर पहुंचेंगे, यानी ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जब दिन में पानी पर साबुन की फिल्म दिखाई देती है तो यह सुंदर रंग दिखाई देता है, इस घटना का कारण क्या है? तो इसका कारण यही है कि प्रकाश का व्यक्तिकरण हो जाएगा, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक नाभिक की द्रव्यमान संख्या पूछ रहा है, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा न्यूट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्याओं का योग होता है, यानी ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट का मुख्य घटक है? सीमेंट का मुख्य घटक है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए चूना पत्थर। क्या हो जाएगा? चूना पत्थर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका है 77 कि एक तत्व में समस्थानिक अलग अलग होते हैं, एक तत्व में समस्थानिक अलग अलग होते हैं तो ये आपका हो जाएगा द्रव्यमान संख्या में, द्रव्यमान संख्या में। अगला प्रश्न है कि वह ताप बिंदु जिस पर ठोस द्रव्य और गैसीय अवस्थाएं एक साथ रह सकती हैं वह आपका क्या कहलाता है? तो उसका अगर हम बात करेंगे तो ये आपका त्रिक बिंदु कहलाता है, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। देखिए मिलाइए, अच्छा से अपना प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस और आपको बेहतर करना पड़ेगा। एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क कौन सा है? तो एल्यूमिनियम की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बॉक्साइट। क्या हो जाएगा? बॉक्साइट इसका उत्तर हो जाएगा। और इसका अलग अलग भी मैं वीडियो बनाऊंगा किस तरीके से कौन सा प्रश्न कैसे आया है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस विलयन के पीएच का मान सात से अधिक है? तो पीएच का मान सात से अधिक है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी क्षारीय विलयन, क्षारीय विलयन इसका उत्तर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला आपका प्रश्न है कि भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एक अस्थायी सदस्य के रूप में अपना दो साल का कार्यकाल किस तारीख को शुरू किया है? कौन से तारीख को यहाँ पे शुरू किया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन ई। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस देश ने भारत को स्पुतनिक वी कोविड वैक्सीन का निर्यात किया है? तो इसका 82 का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा रूस। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि जो बाइडेन ने पदभार ग्रहण किया है? तो जो बाइडेन की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी छियालीसवें राष्ट्रपति के रूप में, यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के रूप में। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपका क्या बोल रहा है। देखिए अगला प्रश्न है कि 2021 में गणतंत्र दिवस परेड में विदेशी मुख्य अतिथि कौन थे? तो 84 की अगर हम बात करेंगे तो मेरे हिसाब से आपको याद होगा तो बताइएगा, मगर लेकिन मेरे हिसाब से कोई नहीं था, तो ऑप्शन का हिसाब से आपका ऑप्शन ई हो जाएगा। आगे देख लेते हैं अगला प्रश्न आपका क्या है। अगला प्रश्न है कि यूएनए में भारत का स्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो इसका आंसर आपकी अगर हम बात करेंगे तो 85 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, टी एस त्रिमूर्ति हो जाएगा, बी इसका उत्तर हो जाएगा। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में पुरुषों से ज़्यादा महिलाएं हैं? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, गोपालगंज। अगला प्रश्न क्या है कि बिहार विधान परिषद की पहली बैठक किस वर्ष बुलाई गई थी? तो ये आपका बुलाया गया था 1913 में, 1913 यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार से रश्मि कुमारी एक क्या है? बिहार से अगर हम बात करेंगे तो एक अंतर्राष्ट्रीय कैरम चैंपियन है, जो कि आपका ये कैरम होता है, इस तरीके से आप खेले भी होंगे बचपन में या फिर अभी भी आप खेलते ही होंगे, तो कैरम की वो चैंपियन थी। अगला प्रश्न क्या है कि बिहार सरकार को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 किस लिए दिया गया था? तो ये किस लिए दिया गया था? तो आपका उत्तर हो जाएगा कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के दौरान बिहार के बाहर फंसे लोगों को सेवाएं प्रदान करने के लिए, यानी ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, अड़तीस सीटें। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि बिहार में पंचायत निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो ये आपका प्रदान किया गया, किया गया था 2006 में, 2006। अगला प्रश्न है कि झारखंड बनाने के लिए बिहार को किस वर्ष विभाजित किया गया था? तो ये आपका विभाजित किया गया था दो हज़ार दो, सॉरी, दो हज़ार में ही किया गया था। आई थिंक मेरे हिसाब से डेट अगर आप बात करेंगे 1 नवंबर, देखिए हमको याद नहीं है, मैं इस तरह बोल रहा हूँ कि अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके बताइएगा, लेकिन मेरे हिसाब से झारखंड दिवस 1 नवंबर दो हज़ार, दो हज़ार को ही मनाया जाता है, ठीक है। अगर सही होगा तो आप कमेंट करके बताइएगा, नहीं तो आप अपना बता दीजिएगा कब ये इसका दिवस क्या है, ठीक है। अगला है कि बिहार में वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए पेश किए गए बजट में प्रस्तावित नया मंत्रालय किस पर केंद्रित है? तो इसका सही आंसर की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा कौशल और उद्यमिता विकास हो जाएगा, आंसर आपका डी सही हो जाएगा। बिहार में मानव विकास उप मिशन के अंतर्गत कितने विभाग शामिल हैं? कितने विभाग शामिल हैं? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी 7 विभाग। नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं, गरीब कल्याण रोजगार अभियान बिहार के किस जिले से प्रधानमंत्री द्वारा 2020 में शुरू किया गया था? तो यह आपका शुरू किया गया था, आपका हो जाएगा खगड़िया हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका देखेंगे, बोल रहा है कि कोविशील्ड भारत का कोविड वैक्सीन जिसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा अनुमोदित किया गया था, किसके द्वारा निर्मित है? तो ये आपका निर्मित है सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अटल सुरंग रोहतांग हिमाचल प्रदेश की लंबाई कितना है? इसका लंबाई की अगर हम बात करेंगे तो नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि भारत में किस वर्ष रेल बजट को आम बजट में मिला दिया गया है? तो ये आपका मिला दिया गया है 2017, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न देख लेंगे आपका निन्यानवे नंबर कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 का उद्देश्य क्या था? तो अगर हम इसका उद्देश्य की अगर हम बात करेंगे 99 का, तो ये आपका हो जाएगा अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान में उत्पीड़ित अल्पसंख्यक समूहों को नागरिकता प्रदान करना, यानी डी इसका सही हो जाएगा। आगे देख लेंगे आपका अगला प्रश्न क्या है कि सेंट्रल विस्टा प्रो, प्रोजेक्ट संदर्भित करता है क्या? तो ये आपका क्या संदर्भित करता है? तो ये आपका हो जाएगा एक आम केंद्रीय सचिवालय के साथ एक नई संसद, प्रधानमंत्री और उप उपराष्ट्रपति के आवासों का निर्माण, यानी बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जम्मू और कश्मीर राज्यों के विभाजन के बाद बने किस केंद्र शासित प्रदेश की अपनी कोई विधायिका नहीं है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी लद्दाख। नेक्स्ट प्रश्न है कि दो हज़ार इक्कीस के लिए अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ men's player of the year का पुरस्कार जीतने वाले भारतीय फुटबॉलर कौन है? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी संदेश झिंगन हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना किस तारीख को शुरू किया गया था? तो ये आपका शुरू किया गया था, आप सब लोग याद रखेंगे ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन आपका ई हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ओलंपिक इक्कीस में भारत के लिए स्वर्ण पदक किस खेल में जीता गया था? तो सभी को पता है ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी भाला फेंक। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि टोक्यो पैरा ओलंपिक 2021 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो कितने पदक? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस पदक। क्या हो जाएगा? उन्नीस, यानी ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत ने किस तारीख को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता जो है संभाली है? तो आप सभी लोग भूलिएगा नहीं, एक अगस्त 2021 को, यानी डी इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं कि जब अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को निकाला तो काबुल छोड़ने वाला अंतिम अमेरिकी सैनिक कौन था? तो अंतिम अमेरिकी सैनिक की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा major major general Chris Donahue हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। किस फ्रांसीसी कंपनी ने भारत को राफेल लड़ाकू जेट की आपूर्ति किया है? तो ये आपका किया है ऑप्शन डी हो जाएगा डसॉल्ट एविएशन, यानी बी इसका सही हो जाएगा। गलवान घाटी में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच झड़प कब हुआ था? तो ये आपका हुआ था जून 2020 में हुआ था, डी इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि पेगासस स्पाईवेयर किस देश में विकसित किया गया है? तो ये आपका विकसित किया गया है ऑप्शन ए इजराइल, इसका सही आंसर हो जाएगा। आप सब लोग नोट डाउन कर सकते हैं। आगे देखेंगे, बोल रहा है कि फॉरवर्ड फा, फॉरवर्ड ब्लॉक किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो ये किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस। अगला कि अंतरिम सरकार में वित्त मंत्री कौन थे? अंतरिम सरकार की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा लियाकत अली। कौन हो जाएगा? लियाकत अली। अगला प्रश्न क्या है कि अठारह सौ पचपन में संथाल, अठारह सौ पचपन में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किसके द्वारा किया गया था? तो आपका सीधो और कानून हो जाएगा, आंसर आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, गांधी जी को चंपारण आने का आमंत्रण जो है किसने दिया था? तो ये आपका दिया था राजकुमार शुक्ल के द्वारा, यानी ए इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं, बोध गया में किसे ज्ञान प्राप्ति हुआ था? देखिए बोध गया की अगर हम बात करेंगे सभी को पता है गौतम बुद्ध हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा किस, यानी शाखा की स्थापना किसने किया था? तो ये आपका हो, हो जाएगा सचिंद्र, यानी सच्चिदानंद सन्याल हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका यहाँ पे सचिंद्रनाथ सन्याल, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला कि बिहार समाजवादी पार्टी जो कि 1931 का गठन किन्होंने किया था? तो ये आपका किया गया था आपका फूलन प्रसाद वर्मा और जयप्रकाश नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन की शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? देखिए शेरशाह की मकबरा की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा सासाराम में। कहाँ पे? सासाराम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। अगला प्रश्न क्या है कि बी निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में है? तो हड़प्पाकालीन स्थल जो है आपका गुजरात में है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए लोथल। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि चोल वंश का संस्थापक कौन था? देखिए चोल वंश की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए विजयालय। क्या हो जाएगा? विजयालय इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला कि प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम बौद्ध संगीति के जो अध्यक्ष थे वो आपका हो जाएगा ऑप्शन महाकश्यप हो जाएगा, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या बोल रहा है? देखिए अगला प्रश्न क्या है कि बोल रहा है किराता यानी किरातार्जुनीय पुस्तक जो है किसने लिखा था? तो आपको पुस्तक में भी ध्यान देना है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से आपका डी हो जाएगा, यानी भारवी हो जाएगा। अगला है कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया था? देखिए कुतुब मीनार की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए इल्तुतमिश। अगला प्रश्न क्या है कि विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? विजयनगर साम्राज्य की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हरिहर बुक्का। चलिए नेक्स्ट, दोनों भाइयों थे, यानी दो भाई थे हरिहर और बुक्का। अगला है किस मुगल शासक के समय सर थॉमस रो भारत आया था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया था या फिर लिखी गई थी? देखिए आईने अकबरी आपको पता है अबुल फजल हो जाएगा, जो कि डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू किया गया था? रैयतवाड़ी व्यवस्था तो ये आपका लागू किया गया था मद्रास में। कहाँ पे? मद्रास, आप सब लोग याद रखेंगे।
नेक्स्ट प्रश्न आपका देख रहे देखेंगे, बोला है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया था? तो ये आपका वर्णित किया गया था, आप सब लोग याद रखेंगे, बी डी सावरकर हो जाएगा, यानी आंसर आपका ए सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सभी को पता है प्रथम महिला अध्यक्ष की अगर हम बात करेंगे तो एनी बेसेंट, एनी बेसेंट यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है कि बहिष्कृत भारत यानी जनरल आ, किसके किसने शुरू किया था? तो ये आपका जो शुरू किया गया था आपका बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा, यानी आंसर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, बोला कि पट्टी सीमा पट्टी सीमा परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों के एकीकरण से जुड़ा हुआ है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, कृष्णा और गोदावरी, कृष्णा और गोदावरी। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में सही है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा एक दो चार। देखिए एस्कर क्रूड बेडेड बजरी और रेत की लकीरें हैं। और आपका यहाँ पे क्या बोल रहा है, और आपका यहाँ पे बोल रहा है कि ड्रमलिन ज़्यादातर बोल्डर और मिट्टी के बने होते हैं। चौथा देख लेते हैं, जबकि एस्कर ग्लेशियरों की धाराओं द्वारा निर्मित होते हैं, ड्रमलिन ग्लेशियर की क्रिया से उत्पन्न होते हैं। तो आपका एक दो चार सही हो जाएगा। अगला कि भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? तो ये आपको देखने को मिलता है झारखंड राज्य में, यानी सी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देखेंगे, बोल रहा है कि बिहार के किस जिले में अभ्रक का भंडार है? देखिए बिहार की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी गया में, गया यानी सी हो जाएगा। सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में स्थित है? बिहार के कौन से जिले में स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी पटना। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि दामोदर दामोदर कोयल और स्वर्णरेखा नदियां निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये आपका किससे संबंधित है? तो आपका हो जाएगा छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर पठार। आगे देखेंगे बिहार का पहला रामसर स्थल कौन सा है? बिहार का पहला रामसर स्थल की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा कुंवर झील, कुंवर झील। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, बोला कि ब्रायोनी हिल बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये आपका स्थित है गया में। कहाँ पर? गया, यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो सबसे अधिक जिला की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका उत्तर पश्चिम हो जाएगा, यानी बी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, बोल रहा है कि जियोडेसी वह विज्ञान है जो संबंधित है किससे? तो ये आपका जो संबंधित है आपका ऑप्शन के हिसाब से आपका ऑप्शन ई हो जाएगा। अगला कि महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो ये आपका विकसित किया गया था ए वेगेनर के द्वारा, ए वेगेनर। नेक्स्ट प्रश्न है कि सोंडा ट्रेंच किस द्वीप के समांतर स्थित है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन ई हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं कि एक प्रभावी ओरियोलिस बल किस कारण होता है। तो ये आपको देखने को मिलता है पृथ्वी का घूर्णन हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपका है 144 नंबर कि निम्नलिखित में से किस देश की मृत सागर के साथ भूमि सीमा नहीं है? भूमि सीमा नहीं है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ई, ऑप्शन ई याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, बोला कि इल्मेनाइट जो कि भारतीय तटीय रेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है, किसका खनिज है ये? तो ये किसका खनिज है? तो ये आपका हो जाएगा टाइटेनियम का, टाइटेनियम। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित तुलना के आधार पर हिमालयी नदी की प्रायद्वीपीय नदी से तुलना करके बताइए। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा केवल एक और दो, यानी अधिकांश हिमालयी नदियां जो है आपका बारहमासी हैं, जबकि अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां वर्षा पर निर्भर है, यानी निर्भर है। हिमालय नदी की ढाल प्रायद्वीपीय नदी की तुलना में सबसे अधिक देखने को मिलता है। आगे देख लेते हैं, अगला आपका प्रश्न है एक सौ सैंतालीस नंबर, बोल रहा है कि गंगा के मैदान को एक डैश के रूप में वर्णित किया गया है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, यानी जियोसिन क्वाइन हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक मीठे पानी की झील है? देखिए मीठे पानी की झील की अगर हम बात करेंगे तो आपका दो है, यानी एक से अधिक हो जाएगा, लोकटक बुलर भी माना जाता है, तो आपका ऑप्शन के हिसाब से ई मान सकते हैं, आंसर आपका ई सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व जो है सबसे कम है? तो सबसे कम की अगर हम बात करेंगे तो ऑप्शन आपका सी जो है, सॉरी डी है, शनि सही हो जाएगा। आखिरी प्रश्न आपका बोल रहा है कि पश्चिमी सिंहभूम में स्थित चिड़िया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता क्या है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, लौह अयस्क खनन, यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी लोग का मैंने एक से लेकर के 150 प्रश्न मैंने समाप्त कर दिया है। वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। अगर आपको लगता है कि शेयर करना चाहिए तो आप शेयर भी कर सकते हैं और हमसे जुड़िएगा, क्योंकि आप सभी लोग का एक Bpsc का एक नया नया तरीके से आपका सेट प्रोवाइड किया जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही।